बस्पा प्रमुख मायवती ने आज भाजबा पर चुबने वाला हमला किया निशाने पर योगी सरकार की तरफ से अगले साल आयूजित होने वाला ग्लोबल इन्वेस्टर समिट है मायवती ने ट्वीट करके कहा कि यूपी में देशी और विदेशी पूझी निवेश की जरूरत है लेकिन इसका मकसद सिर्फ सियासी फाइदा हासिल करना और खेती की जमीन का दिग्रहन नहीं होना चाहिए मायवती ने भाजबा सरकार की विकास की नीती को ही कट घरे में खड़ा कर दिया यही नहीं उन्होंने सपा और कॉंग्रेस को भी खेरा है पहले की सपा सरकार को कट घरे में खड़ा किया फिर सवालों की तिशा कॉंग्रेस की ओद मोड़ी बस बाद ध्यक्ष मायवती ने अपने पहले ट्वीट में भाजबा और सपा को निशाना बनाते हुए लिखा यूपी में बीएसपी सरकार में लोगों को रोजगार तथा बुनियादी सुविधाओं से युक्त नए पक्के मकान वभूमियादी भी फ्री में लाखों परिवारों को आवंटित करके यहां गरीबों का जीवन धन्ने होते हुए सभी ने देखा किन्तु पहले सपा वो अब भाजपा सरकार में भी वैसी खास प्रगती क्यों नहीं ट्वीट के जरिए बसपा ध्यक्ष मायवती का संदेश बिलकुल साफ है उत्तर प्रदेश में दलित और पिछड़े वर्ग की फिक्र सिर्फ बसपा को है मायवती ने अपने दूसरे ट्वीट की दूसरी रणनीती बिलकुल साफ कर दी उन्होंने लिखा यूपी में देशी वा विदेशी पूंजी निवेश के लिए सरकार का अनवरत प्रयास ज़रूरी किन्तु ये केवल खेती भूमी के अधिगहन तथा राजनितिक एवं चुनावी स्वार्थ तक ही सीमित नहीं होना चाहिए यूपी जैसे अती घरीबों के पिछड़े प्रदेश में डबल इंजन की सरकार में वैसी ही तेज प्रगती भी लोगों को दिखनी चाहिए मतलब साफ है कि मायवती अगले साल फरवरी में होने वाली ग्लोबल इंवेस्टर समिट का विरोध करते हुए नहीं दिखना चाहिए लेकिन किसानों के उस बड़े वर्द को साधने की जुगत में हैं जो आने वाले चुनाओं में सत्ता का रास्ता तैयार कर सकता है परन जिस तरह किसानों की जमीन कोडियों के दाम ली जा री थी जिस तरह किसान बिरोध कर रे थी उन पर बलप रियोग हो रहा था और जहां से अपना एक्स्प्रस वे गुजरा उसमें आवास के नाम पर इंदस्टी के नाम पर जो जमीन आवश्यक्ता से कई गुना अधिक और जो सरकार का रेट था उससे कम पे ली जा रही थी हमारा भिरूद उसका था ऐसे में बस्पा ध्यक्ष मायवती की कोशिश उन तमाम पर योजनाओं से अपना नाम जोडने की है जो मौजूदा भाजपा सरकार में चल रही है और बस्पा के कारेकाल में धरातल पर नहीं उतर पाई मायवती में अपने तीसरे ट्वीट में लिखा यूपी की समग्र प्रगती विकास वा लोगों की रोजी रोटी के साथ ही उनके सुरक्षा वा आत्म सम्मान के लिए बीएसपी की हुकूमत में जो कुछ खास काम किया वो अपने बलबूते पर किया गया यमुना के साथ गंगा एक्सप्रेस वे वा जेवर एयरपोर्ट तब बन जाता अगर केंद्र की कॉंग्रिस सरकार ने थोड़ा सहयोग किया होता कॉंग्रिस पर सीधा निशाना साधे जाने से पार्टी ने तब भरक गया और ये विरूद हमेशा हम करेंगे चाहे जो भी सरकार नहीं हो जो किसानों की जमीन को बिकास के लिए ले परंद उसका उच्चित मौपजा नहीं देगी तो हम निश्चित रूप से हमारा विरूद उस विंद्र पे था कभी यमुना एक्सप्रसवे के निर्मान पर हमारा विरूद नहीं था जहां तक सवाल है गंगा एक्सप्रसवे का हमने तु सच चर्चा भी नहीं सुनी थे आपकी सरकार में आपकी सरकार की तरफ से वो विधान सवाम भी नहीं है तब तो मैं विधान सवाम भी था दरसल बस्पा सरकार में बने यमुना एक्सपेसवे के निर्मान की जिम्मेदादी एक निजी कमपनी को सौपी गई थी जिसे लेकर उस वक्त तमाम सवाल उठे थे अब मायवती ने यमुना एक्सपेसवे की उपलब्धी के बहाने जेवर एयरपोर्ट का जिक्र छेड़ा है तो फिर सिफ सियासत तेज हो चली है एबीपी गंगा के लिए प्यूरी पो और बात सियम योगी के गुजरात दोरे की आखिर क्यों गुजरात चुनाव में सियम योगी पर सब की नजर है पिछले चेह दिनों में सीम योगी आज तीसरी बार गुजरात के चुनावी गदर में गरजते दिखे आज फिर उन्होंने तीन जिलों में ताबर तोड रेलिया की रोड शो कर गुजरात में मुख्य विपक्षी दल कॉंग्रिस को भाजपा की ताकत का है सास करवाया इस दोरान सीम योगी ने गुजरात की अस्मिता आजादी की लड़ाई में गुजरात का योगदान और भाजपा सरकार के उप्लम्धियों का बखान के दिखे आज़ते दिखे लेकिन सब की नज़र यूपी के मुख्य मंत्री योगी आदितनात पर है जिनकी शक्सियत भाजपा का गर माने जाने वाले गुजरात में एहम हो चली है तिसले छे दिनों में तीसरी बार मुख्य मंत्री योगी आदितनात गुजरात पहुंचे भगवान कृष्ण की कर्म हुमी द्वारिका से चुनावी दंगल में कदम रखा इस से पहले द्वारिका धीश मंदिर में पूजा अर्चना कर द्वारिका धीश का आशिरवाद लिया तीसरी बार गुजरात पहुंचे मुख्य मंत्री योगी आदितनात ने द्वार का विधान सभाशित, कच्छ जिले की रापर विधान सभा सीट, मोर्भी जिले की धांगधा विधान सभाशित्र में जन सभा को संबोधी किया जहां से धर्म की धुरी पर भावनाओं पर सवार आस्था और गुजरात की अस्मिता की उस दोर को साथा जो विधान सभाशुनाओं में भाजपा की लगातार जीत का रास्ता प्रशस्त कर सकती है मुख्यमंत्र योगी आदितनाथ ने हर एक मुद्दे पर पुजरात और केंद्र की भाजपा सब्कार की उपलब्द्दियों को जनता के सामने रखा फिर कॉंग्रेस की सरकार में सरदार वल्लब भाई पटेल को सम्मान न मिलने के सवाल को सियासत के आस्प्समान में तान दिया अन्हारत की सीमा इस्ट वक्षित हैं देश के तर आतंगबाद नक्सक आज पल्गाबाद पुरित्रे समात्ति के और है कस्मीर ने धारा 370 को समात्त करने का जो दिड़िक्षा सक्ति प्रणान मंत्री मोदी जी ने और ग्रह मंत्रे विप्साजी ने ने लिया वातंगबाद की दावोत का अन्पी निकील सामिक हो रहे हैं गुजरात में मुख्यमंत्री योगी हुआधार सभाएं कर रहे हैं शाम में भी CM योगी ने सूरत के वराचा रोड बिरहांसभा शेत्र में लंबा रोड शो किया गुजरात ने एक दिसंबर और पांच दिसंबर को दो चर्णों में मत्दान होना है इससे पहले CM योगी कई और रैलियों को संबोधित कर सकते हैं क्योंकि भाजपा की रननीटी गुजरात में 27 साल से वनवास काट रही कॉंग्रेस के सामने पिछली बात से कहीं वरी जीत दर्ज करने की है और कहा जा रहा है कि भाजपा की इस रननीटी में मुख्य मंत्री योगी आधितना बड़ा असर पैदा कर सकते हैं ये भी पी गंगा के लिए प्रिवर रिपोर्ट अरबात माफिया अतिक अहमत की काली दौलत पर नई कार्रवाई की प्रियागराज के जूसी में अतिक की तेरह बिगेग में फैली जमीन को कुर कर लिया गया है कुल दो संपत्यों की कुरके हुई है जिसकी कीमत करीब 125 करोण रुपए की है अतिक ने ये जमीन अपने पिता और चाचा के नाम से खरीदी थी और इस पर बाग लगा रखा था लेकिन आखिरकार इसके सचाई का खुलासा हो ही गया और अब कुरके का एक्शन भी शुरू हो चुका है ये माफिया अतिक एहमद के काले सामराज्य के अंत की दिशा में बढ़ते कानून के कदमों की मुनाती है हर बदलते दिन के साथ अवैद करीके से खड़ा अतिक एहमद के आर्थिक सामराज्य की बुनिया धिल रही है इसी कड़ी में प्रशासन ने उसकी दो संपत्यों को कुरकिया है जिनकी कीमत सवा अरब रुपे बताई जा रही है योगी राज में माफियाओं बावबलियों और दूसरे अपराधियों के खिलाफ का रवाईयों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है इसी कड़ी में आज प्रयागराज की पुलिस माफिया अतिक हमत की एक खिलाफ एक बड़ी कारवाई कर रही है और इस वक्त हम प्रयागराज के जूसी कस्बे के हवेलिया इलाके में मौझूद हैं जहां आप देख सकते हैं कि माफिया अतिक हमत की बेश कीमती प्रापर्टी को कुर्क किया जा रहा है कुर्क करने की कारवाई की जा रही है आप देख सकते हैं कि आप पर बड़ी संख्या में पुलिस के लोग हैं पीएसी की तैनाती की गई है और ये वो बेशकीमती जमीन है वो बेशकीमती प्रापर्टी है जिसे प्रशासन ने कुरकी पुलिस ने प्रयागराज के जूसी शेत्र में करीब 13 बीगे में फैली दोनो संपत्यों पर कुरकी का बोड लगा दिया है इस जमीन पर अतीक एहमद ने बबूल के पेर लगाये थे काली कमाई से बनाई गई इस संपत्य को अतीक एहमद ने अपने पिता फिरोज एहमद और चाचा उस्मान और अफ्रोज के नाम दर्ज करवाया था आस पास के लोगो अतीक के खिलाप यह कारवाई है दूमन गंज में अतीक के खिलाप यह गैंगस्टर एक्ट दर्जुवा था उसी में 14-1 की कुरकी की कारवाई यहां पर की गई है इसमें टोटल जो एरिया है तेरा बीगा का है अनमानित कीमत इसकी 123 करोड है और जो यह संपत्ति है अतीक अतीक एहमद के दौरा अप राज से अरजित धन से अपने परिवार जन्नों के नाम की गई थी उसी को आइडेंटिफाई किया गया और यहां पर कुरक किया गया प्रयागराज पुलिस प्रशासन गैंग्स्टर एक्ट के तहट अब तक अतीक एहमद की कई संपत्तियों को कुर्ट कर चुका है अतीक एहमद की कई संपत्तियों पर बुल्डोजर चल चुका है और इस कारदवाई के बार प्रशासन ने जो संकेत दिया है वो ये कि अतीक अवैद तरीके से जो संपत्ती बनाई है उस पर कारवाई का सिलसिला यहीं नहीं ठामेगा प्रियागराज प्रशासन ने अब तक अतीक अहमद और उसके करीबियों की तकरीबन दस अरब की संपत्तियों पर या तो बुल्डोजर चलाया है या तो उन्हें कुर्किया है और इसी कड़ी में आज एक बड़ी कारवाई की गई है अतीक अहमद के परिवार की एक अरब 28 करोण रुपे की संपत्ति कुर्क की गई है कैमर में रोईश्री वास्तों के साथ मोहमद मोहीन एबीपी गंगा प्रियागराज